हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स Realme और लावा की तरफ से। Realme का 11x 5G जो दोस्तों बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ये आपको मिल जाता है दोस्तों तेरह हज़ार के आसपास, या फिर जो है दोस्तों अगर थोड़ा महंगा मिले तो चौदह हज़ार का आपको मिल जाएगा। बाकी डिस्काउंट के बाद तेरह हज़ार का तो आपको ये मिल ही जाता है। और दूसरी तरफ इससे दो तीन हज़ार रुपये सस्ता लावा ने लॉन्च कर दिया Lava Blaze 2 5G, जो आपको ग्यारह हज़ार का मिल जाएगा। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको दिखाऊंगा इन दोनों के अंदर आपको क्या-क्या Features मिलते हैं और आपको दोनों में से खरीदना कौन सा चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट है। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक कर दीजिए। चलिए देखते हैं दोस्तों Realme 11x के साथ आपको बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो क्या-क्या मिलते हैं। तो सबसे पहले आपको ये ट्रांसपेरेंट कवर मिल जाता है, इसके बाद फ़ोन मिलता है रैपर के अंदर, टाइप सी केबल दी गई है, क्वालिटी केबल की काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और इसके बाद लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों वाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में चार्जर, जो कि एक दोस्तों कुछ इस तरीके के लुक में आपको सुपर वूक चार्जर मिलता है थर्टी थ्री what का। तो चार्जर आपको फास्ट मिलता है तैंतीस वॉट का और जो है इसकी स्पीड जो है वो भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। तो ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स तो आपको मिलते हैं तेरह चौदह हज़ार में Realme के 11x के साथ। बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी सही दिए गए हैं Realme के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप जो है अपने दो तीन हज़ार रुपये बचा लेते हैं, Lava Blaze 2 5G खरीदते हैं तो उसके साथ आपको बॉक्स में क्या क्या मिलता है और दोनों में फ़र्क कितना है। तो इसको बॉक्स को अनबॉक्स करते ही सबसे पहले आपको ये मिनी बॉक्स मिलता है, जिसमें अंदर की तरफ आपको जो है ये ट्रांसपेरेंट कवर दिया गया है। इसके बाद जो है फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। यहाँ पे हमें जो है कुछ इस तरीके से कार्ड मिलता है और इसकी घर पे ही सर्विस हो जाती है। अगर ये ख़राब हो जाए घर पे आके ठीक करके जाएंगे। इसके बाद जो है दोस्तों आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, क्वालिटी इसकी केबल की काफ़ी बढ़िया है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि एक एटीन what का चार्जर है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है इसके साथ भी, लेकिन अट्ठारह वॉट का है। और Realme 11x के साथ आपको मिलता है तैंतीस वॉट का। तो दोस्तों इस चीज़ में आपको फ़र्क मिलता है, उसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है तो आपको एक बेनिफिट उसमें चार्जर का मिल जाता है। तो इस चीज़ में दोनों फ़ोन अपनी जगह सही हैं। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो देखिए लावा का जो डिज़ाइन है ये ग्लास डिज़ाइन है, इसके अंदर आपको जो है प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन नहीं मिलता। दूसरी तरफ Realme के अंदर आपको जो है प्लास्टिक के टाइप का बैक पैनल देखने को मिलता है, लेकिन मल्टीपल कलर्स के इफेक्ट के साथ। तो दोस्तों लुक वाइज जो डिज़ाइन है चमकीला धमकीला टाइप का जो आपको मिलता है ना, वो Realme 11x है। और थोड़ा सिंपल सोबर ब्लैक टाइप में काफ़ी क्लासिक आपको मिल जाता है दोस्तों लावा का Blaze 2 5G। दोनों का डिज़ाइन आप देख सकते हैं। क्वालिटी अगर बात करें तो दोस्तों वो तो नो डाउट आपको लावा के अंदर ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है। इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है क्वालिटी में ज़्यादा बेटर मिल जाता है। बाकी दोस्तों अगर आपको जो है थोड़ा सा कलर्स वगैरह ज़्यादा बढ़िया चाहिए, मल्टीपल कलर्स के इफेक्ट चाहिए, तो Realme 11x ज़्यादा बढ़िया है। आपको दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, डिज़ाइन आपको किसका ज़्यादा अच्छा लगा। वैसे मुझे पर्सनली अगर इन दोनों में से एक चूज़ करना हो तो मुझे Realme 11x के कलर की वजह से मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आपको दोनों में पसंद कौन सा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लावा के अंदर तो बिल्कुल मिरर टाइप का बैक पैनल आपको देखने को मिलता है, बिल्कुल शीशे की तरीके से बैक पैनल है इसका। तो कुछ इस तरीके से दोनों का आपको पैटर्न दिया गया है दोस्तों। Realme 11x में आपको बैक साइड पर जो है ये एस शेप में जो है लाइनिंग्स देखने को मिलती है, जो काफ़ी बढ़िया लगती हैं। अब दोस्तों दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों के अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया मिलती है, कलर्स वगैरह किसके डिस्प्ले के ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी दोस्तों लावा के अंदर आपको जो है डिस्प्ले का साइज़ मिलता है साढ़े छः इंच के आसपास और Realme 11x के अंदर भी आपको जो है साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है। दोनों के अंदर आपको I P S display मिलती है। क्वालिटी के अंदर कितना फ़र्क है, कौन सा बेटर है, मैं आपको दिखा देता हूँ।
रिफ्रेश रेट के बारे में बात करें तो दोस्तों Lava Blaze 2 5G के अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है और Realme 11x के अंदर आपको जो स्मूथनेस मिलती है वो और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। Realme 11x के अंदर दोस्तों आपको मिलता है 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट डिस्प्ले में। तो स्मूथनेस को लेकर Realme 11x और ज़्यादा बेटर है दोस्तों। अगर आपको परफॉर्मेंस जो है बढ़िया चाहिए, गेमिंग के अंदर एक्सपीरियंस और ज़्यादा स्मूथ चाहिए तो आपको Realme 11x जो है ज़्यादा बेटर मिल जाता है। इसके अंदर आपको स्मूथनेस और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी में कौन सा बढ़िया है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है दोनों के अंदर आपको सेम टाइप का मिलता है, पंच होल कैमरे वाला, लेकिन एजिस बेजल्स के अंदर फ़र्क है। Realme 11x के अंदर आपको जो एजिस बेजल्स मिलते हैं वो थोड़े और ज़्यादा कम मिल जाते हैं और डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर भी आपको फ़र्क मिलता है। कलर्स वगैरह जो है Realme 11x के डिस्प्ले के आपको और ज़्यादा बेटर मिलते हैं, ब्राइटनेस भी इसकी ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर डिज़ाइन में थोड़ा सा फ़र्क है, एजिस बेजल्स में ये और ज़्यादा बेटर है और दोस्तों कलर्स वगैरह में Realme 11x better है, रिफ्रेश रेट में ज़्यादा बढ़िया है। तो ज़्यादातर चीज़ आपको Realme 11x के अंदर थोड़ी और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। तो दोस्तों इस चीज़ में जो है ये ज़्यादा बेटर बन जाता है Lava Blaze 2 5G से। थोड़ा सा प्राइस में ज़्यादा है लेकिन इस चीज़ में क्वालिटी वाइज ये और ज़्यादा बेटर है। लेफ्ट साइड पर दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, दोनों फ़ोन्स 5G हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो type C port, headphone jack, speaker, mic मिल जाता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में साइड में पावर के बटन के अंदर। ऊपर से देखेंगे तो लावा के अंदर प्लेन डिज़ाइन है और Realme 11x के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। दोस्तों दोनों के अंदर आपको जो है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज मिलती है। तो इस चीज़ को लेकर दोनों एक जैसे हैं और दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का 13 वर्जन मिल जाता है लेटेस्ट। तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी कमाल की और एक जैसी मिल जाती है। इस चीज़ में भी दोनों एक जैसे हैं। बाकी दोस्तों दोनों को एक साथ जो है मैं रीस्टार्ट करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया मिलती है, नॉर्मल यूज़ के अंदर और हैवी यूज़ में कौन सा ज़्यादा बढ़िया है। देखिए दोस्तों Lava Blaze 2 5G के अंदर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6020 प्रोसेसर मिलता है और Realme 11x के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6100 प्लस प्रोसेसर। अब रेट के हिसाब से इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो अच्छे मिल जाते हैं। गेमिंग के अंदर भी आपको दोनों के अंदर परफॉर्मेंस जो है काफ़ी अच्छी मिल जाएगी इन दोनों के बजट को देखते हुए। बाकी दोस्तों Lava Blaze 2 5G मुझे और ज़्यादा बढ़िया लगा क्योंकि इसका प्राइस भी कम है और इसके अंदर भी आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मिलती है, तो इस वजह से मुझे थोड़ा ये ज़्यादा बढ़िया लगा क्योंकि रेट कम है। रीस्टार्ट टेस्ट में आप देख सकते हैं काफ़ी क्विकली काफ़ी जल्दी ऑन हो चुका है Lava Blaze 2 5G, तो इस वजह से ये और ज़्यादा बेटर आपको स्पीड में मिल जाता है। नॉर्मल यूज़ के अंदर तो ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है। बाकी गेमिंग के अंदर Realme 11x भी आपको बढ़िया मिल जाएगा परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो दोनों बढ़िया है। थोड़ा मुझे Lava Blaze 2 5G इस वजह से ज़्यादा बेटर लग रहा है क्योंकि पैसे बच रहे हैं दो तीन हज़ार रुपये, तो वो काम आ जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है ना वो मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा दोनों के अंदर। इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। कुछ एप्लीकेशंस मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी फास्ट और जल्दी ओपन हो जाती है लावा के अंदर। और इसके अंदर आपको यूआई भी काफ़ी क्लीन मिलता है, एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस नहीं दी गई Realme 11x की तरह। तो ये चीज़ें जो है थोड़े बेनिफिशियल आपको मिल जाती है लावा के अंदर। कैमरे के बारे में बात करें तो दोस्तों नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, डिज़ाइन से फ़र्क नहीं पड़ता, जो एक्चुअल में आपको क्वालिटी मिलती है ना वो Realme 11x के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। आप देख सकते हैं थोड़ा फीका टाइप का फोटो लग रहा है Lava Blaze 2 5G का Realme 11x के आगे। तो कलर्स वगैरह में आपको थोड़ा सा फ़र्क तो देखने को मिलता है, कैमरे की जो क्वालिटी है 11x की ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से खरीदना कौन सा चाहिए। देखिए दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो Features मिलते हैं काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं और सबसे बढ़िया चीज़ ये है दोनों का प्राइस काफ़ी कम है। तो अगर आपको दोस्तों देखिए कम बजट के अंदर अपना फ़ोन लेना है, फाइव जी फ़ोन आपको चाहिए तो Lava Blaze 2 5G आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। एक तो फाइव जी फ़ोन मिल जाएगा आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, छः जी बी रैम के साथ। इसी के साथ दोस्तों आपका बजट भी कम रहेगा, ग्यारह हज़ार में आपको ये फ़ोन मिल जाता है। डिज़ाइन की क्वालिटी आपको बढ़िया चाहिए, क्लीन यूआई चाहिए, यूज़र इंटरफेस बढ़िया चाहिए, एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस का झंझट नहीं चाहिए, तो दोस्तों Lava Blaze 2 5G आपके लिए बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी भी बढ़िया मिल जाती है, ग्लास डिज़ाइन दिया गया है और यूआई भी इसका काफ़ी अच्छा है। तो इन बेनिफिट्स की वजह से आप इसको खरीद सकते हैं कम बजट में, बढ़िया डिज़ाइन और दोस्तों इसी के साथ क्लीन यूआई की वजह से। बाकी दोस्तों अगर आपको जो है अगर आपको चार्जर बढ़िया चाहिए, कैमरे की परफॉर्मेंस लुक वाइज डिज़ाइन बढ़िया चाहिए, इसी के साथ आपको जो है दोस्तों परफॉर्मेंस जो है रिफ्रेश रेट तो ज़्यादा बढ़िया है इसमें, तो एक्सपीरियंस आपको और ज़्यादा स्मूथ मिल जाएगा। ये चीज़ आपके लिए मैटर करती है। तो ज़्यादा बढ़िया कैमरा, बैक साइड से देखने में डिज़ाइन, डिस्प्ले की क्वालिटी, इसी के साथ दोस्तों रिफ्रेश रेट और चार्जर बढ़िया, इन खूबियों की वजह से आप Realme 11x खरीद सकते हैं। दो तीन हज़ार ज़्यादा खर्च होंगे, लेकिन इन चीज़ों में ये क्वालिटी वाइज आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। अब दोस्तों आप बताइएगा कमेंट करके आपको इन दोनों में अच्छा कौन सा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Lava Blaze 2 5G कम रेट में या फिर दोस्तों थोड़ा ज़्यादा बजट में Realme 11x, comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करिएगा Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।